हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर Engineering Mathematics BSc. सुन में आज Improper Integral के अंदर आपके पास यहाँ पे जो फर्स्ट काइंड होता है Improper Integral, उस पे एबल टेस्ट और Dirichlet Test और एक एब्सोल्यूट Convergence का कंसेप्ट होता है, वो मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। इससे पहले मैंने आपको पी टेस्ट है एंड then comparison test है, म्यू टेस्ट है, ये मैं आपको बता चुका हूं। Plus improper integral first kind, second kind and mix kind क्या होता है ये भी मैं आपको बता चुका हूं। तो आप मेरे यहाँ पे वीडियोस I पे जाके देख सकते हैं। तो सुन देखिए, बात करेंगे Improper Integral के अंदर। यहाँ पे अगर कोई भी हमें इंटीग्रेशन दे रखा है जो कि फर्स्ट काइंड का है और हमें ये पता करना है कि यार वो कन्वर्जेंट है या नहीं है, तो यार यहाँ पे हमारे पास एक टेस्ट और होता है that is known as a Abel test. इसमें यहाँ पे हमारे पास जो फर्स्ट काइंड Improper Integral है, सेकंड काइंड Improper Integral है, इन सब में ये सब टेस्ट होते हैं। अब आप कंफ्यूज होगे कि sir Abel test, Dirichlet test first kind में भी पढ़ा है, इसको हम सेकंड काइंड में भी पढ़ेंगे, तो आगे ही हमारे पास और भी आते रहेंगे, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। ये से ये जो है ये लास्ट क्लास है फर्स्ट काइंड की, नेक्स्ट में जो क्लास लेने वाला हूं उसमें सेकंड काइंड डिस्कस करूंगा। सो सुन बात करेंगे एबल टेस्ट के बारे में। मैं आपको एक और चीज बताना चाह रहा हूं कि एबल टेस्ट और Dirichlet Test तब अप्लाई होता है जब हमारे पास फर्स्ट काइंड Improper Integral में दो फंक्शन आपस में प्रोडक्ट आ रहा है, उन दोनों फंक्शन की प्रॉपर्टी के हिसाब से ये टेस्ट हमारे पास यहाँ पे हमें लगाने होते हैं। सुन एबल टेस्ट कब लगाएंगे, जब हमारे पास इस टाइप का कोई भी इंटीग्रेशन दे रखा है और हमें यहाँ पे जो f x a to infinity d x जो है वो कन्वर्ज कर रहा है और जो सेकंड वाला फंक्शन है वो मोनोटोनिक है एंड बाउंडेड है where x is greater than a. अगर ऐसा होता है तो सुन इनका जो प्रोडक्ट होगा वो भी हमारे पास क्या होगा, कन्वर्जेंट होगा। अब इसका एग्जांपल समझने की कोशिश करते हैं। इसमें यहां पे देखिए आप, अब देखो e की power minus x sine x upon x square d x दे रखा है और ये हमारे पास ए टू इंफिनिटी मतलब फर्स्ट काइंड है। अब यहां पे या तो एबल लगेगा या Dirichlet लगेगा, क्योंकि यहाँ पे दो फंक्शन हमारे पास प्रोडक्ट में आ रहे हैं। अब हमें पता लगाना है कि यार एबल क्यों लगेगा, तो एबल के लिए हमारे पास प्रॉपर्टी क्या होती है कि अगर फर्स्ट जो function f x d x है वो हमारे पास क्या होना चाहिए, कन्वर्जेंट होना चाहिए। मतलब या तो e की power minus x d x convergent होना चाहिए या फिर sine x x square d x क्या होना चाहिए, कन्वर्, इन दोनों में से कोई एक कन्वर्जेंट होना चाहिए। तो हम देखते हैं यहाँ पे अगर मैं एफ एक्स को sine x upon x square लूं और इसका इंटीग्रेशन करूं तो सुनिए यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या आती है, फाइनाइट आती है और ये कन्वर्जेंट होता है क्योंकि हम इसको कंपैरिजन से भी कर सकते हैं। इसको मैंने जो मेरी फर्स्ट क्लास थी उसके अंदर बताया था यहाँ पे कि a to infinity sine x upon x square d x है, तो इसमें आपको जानते हैं कि sine x upon x square जो होता है वो less than equal to one upon x square हो जाता है और हम जानते हैं ये हमारे पास पी टेस्ट से कन्वर्जेंट होता है, तो यार ये भी हमारे पास क्या जाएगा, कन्वर्जेंट होगा। तो यार हमारे पास जो एफ एक्स डी एक्स है वो तो कन्वर्जेंट आ गया। अब बात करेंगे जी एक्स। जी एक्स क्या है भाई साहब, ई की पावर माइनस एक्स।
और ये x tends x greater than a पे क्या होना चाहिए, बाउंडेड होना चाहिए। अब x ग्रेटर देन a मतलब यहाँ पे हमारे पास लोअर लिमिट क्या a है, मतलब a से इंफिनिटी में e की पावर माइनस x क्या होना चाहिए, बाउंडेड होना चाहिए, और होता है भैया, है ना, क्योंकि जैसे ही आप इंफिनिटी रखेंगे तो इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी और a पे भी हमारे पास फाइनाइट वैल्यू आएगी, राइट। तो सुन इस इंटरवल में e की पावर माइनस x क्या हो जाता है, बाउंडेड हो जाता है। तो यार ये फंक्शन हमारे पास बाउंडेड हो गया, sine x upon x square a to infinity d x जो है वो हमारे पास क्या आ गया सुन, कन्वर्जेंट आ गया। तो यार इसका जो प्रोडक्ट होगा वो एबल टेस्ट से क्या आ जाएगा, कन्वर्जेंट आएगा। तो यार इस तरह से इस टेस्ट को हम बहुत इजीली यहाँ पे अप्लाई करते हैं। अब बात करेंगे सुन ड्रिचले टेस्ट में, इसमें और ड्रिचले टेस्ट में थोड़ा सा डिफरेंस है, वो क्या है वो मैं आपको बताता हूं। सो सुन बात करते हैं ड्रिचले टेस्ट के बारे में। अगर हमारे पास a to infinity f x g x d x की वैल्यू हमें पता करनी है तो यार हमारे पास यहाँ पे जो एफ एक्स है वो क्या होना चाहिए, मोनोटोनिक होना चाहिए, and limit x tends to infinity पे एफ एक्स हमारे पास क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। मतलब एक्स टेंड्स टू इंफिनिटी पे वो कहां जाना चाहिए, जीरो जाना चाहिए। एंड जो दूसरा फंक्शन है जी एक्स, उसका इंटीग्रेशन की वैल्यू यहां पे ध्यान देने की जरूरत है, ए टू एक्स आएगी लिमिट, जहां पर एक्स हमारे पास कोई भी फाइनाइट वैल्यू है। अगर उस वाले केस में इसकी वैल्यू यहां पे क्या आ रही है, बाउंडेड आ रही है, देन इसका जो प्रोडक्ट होगा वो हमारे पास क्या होगा, स्टूडेंट कन्वर्जेंट होगा। इसका एग्जांपल के थ्रू हम समझने की कोशिश करते हैं। इसमें sine x upon root x d x हमारे पास वन टू इंफिनिटी जा रहा है, तो हम यहाँ पे एफ एक्स लेंगे वन अपॉन रूट एक्स, और हम जानते हैं कि एक्स टेंड्स टू इंफिनिटी में भाई साहब ये क्या जाता है, जीरो जाता है, और इसमें ये डिक्रीजिंग है, है ना, है ना, तो मोनोटोनिक भी हो गया। अब बात करते हैं दूसरा फंक्शन साइन एक्स। अब वन से इंफिनिटी लिमिट नहीं लेंगे, सुन वन से एक्स लिमिट लेंगे, एक्स हमारे पास कोई भी फाइनाइट वैल्यू हो सकती है, तो वन से x sine x d x की वैल्यू हम निकालते हैं। तो वन से x sine x d x की वैल्यू हम निकालेंगे तो सुन इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा, और हम जानते हैं कि इसकी वैल्यू हमेशा क्या होती है, इसमें कॉस वन है और माइनस कॉस एक्स, हम जानते हैं इसकी वैल्यू क्या होगी, इसमें less than equal to two होती है, मतलब ये बाउंडेड होता है। तो यार भाई साहब इसके इंटीग्रेशन की वैल्यू हमारे पास क्या आ रही है, बाउंडेड आ रही है, ये limit x tends to infinity पे क्या जा रहा है, जीरो पे जा रहा है, मतलब इसका जो प्रोडक्ट होगा वो हमारे पास क्या जाएगा, सुन कन्वर्जेंट हो जाएगा बाय the Dirichlet test, है ना। तो इस तरह से हम इस टेस्ट को यहाँ पे अप्लाई करते हैं। सो सुन बात करेंगे एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट के बारे में। अगर हमारे पास a to infinity f x d x के बारे में पता करना है कि यार ये एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है कि नहीं है, तो सुनिए जो फंक्शन इसकी मॉड वैल्यू रखेंगे एंड देन इसको सॉल्व करेंगे। अगर इसकी वैल्यू हमारे पास फाइनाइट आ रही है तो यार ये हमारे पास क्या कहलाता है, एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट कहलाता है। इसका एग्जांपल लेते हैं, सुन one to infinity sine x d x upon x power four, आपको ये प्रूव करना है यहाँ पे कि ये एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट होगा। तो सुनिए साइन एक्स का हम क्या करेंगे, मॉड एक्स लेंगे, और हम जानते हैं कि जैसे ही मॉड साइन एक्स होता है तो मॉड साइन एक्स की वैल्यू वन और माइनस वन के बीच में होती है, तो इसको हम यहाँ पे वन लिख सकते हैं। और जैसे अगर ऐसा करेंगे तो सुनिए हमारे पास क्या जाएगा, greater than equal to d x upon x power four one to infinity हो जाएगा। और बाय पी टेस्ट हम जानते हैं यार ये हमारे पास क्या होता है, कन्वर्जेंट होता है। और अगर ये कन्वर्जेंट है तो भैया ये भी हमारे पास क्या जाएगा, कन्वर्जेंट हो जाएगा, मतलब ये हमारे पास एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट हो जाएगा। तो इस तरह से हम इसको बहुत इजीली यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं। सो सुन कुछ क्वेश्चन लेके समझने की कोशिश करते हैं। हमारे पास दे रखा a to infinity one minus e की power minus x cos x upon x d x convergent है, आपको यहाँ पे प्रूव करना है। तो सुन यहाँ पे हमारे पास दो फंक्शन आपस में प्रोडक्ट में आ रहा है, तो एक को हमें एफ एक्स और दूसरे को हमें जी एक्स लेना पड़ेगा। अब हमें यह देखना है कि एबल लगेगा या फिर हमारे पास डिरिचले लगेगा। तो हम क्या करते हैं सुन एफ एक्स और जी एक्स को हम अलग अलग लेते हैं। तो अगर हमने एफ एक्स यहाँ पे वन माइनस ई की power minus x upon x को हमने एफ एक्स लिया, जी एक्स को कॉस एक्स लेते हैं और सुन यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन निकालते हैं a to x cos x d x, तो हम जानते हैं यार ये हमारे पास क्या आएगा, बाउंडेड आता है। एंड सुन एक्स टेंड्स टू इन्फिनिटी पे हम जानते हैं इसकी वैल्यू कहां जाएगी, जीरो पे जाएगी, मतलब यहाँ पे हमारे पास Dirichlet Test लग जाएगा। अगर ये दोनों कंडीशन यहाँ पे सेटिस्फाई है तो इसका जो प्रोडक्ट होगा वो हमारे पास क्या हो जाएगा सुन कन्वर्जेंट होगा। तो इसको इस तरह से बहुत इजीली यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं। इसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा रहा है कि show that sin x upon x dx zero to infinity यहाँ पे Absolutely Convergence नहीं होता है, ये कन्वर्जेंट होता है बट Absolutely Convergence नहीं होता है, आपको ये प्रूव करना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे sin x upon x dx हमारे पास यहाँ पे कन्वर्जेंट है या नहीं है। तो इसमें हम यहाँ पे क्या करेंगे, दो फंक्शन लेंगे, एक ले लेंगे f x one by x और जी एक्स हमारे पास साइन एक्स लेंगे। अगेन यहाँ पे हमारे पास डिजिटल लग जाएगा, एक्स टेंड्स टू इन्फिनिटी पे भाई साहब ये जीरो जा रहा है और हम जानते हैं कि यहाँ पे zero to x sine x d x हमारे पास क्या आ जाएगा, बाउंडेड आ जाएगा। तो इसका प्रोडक्ट जो होगा वो हमारे पास क्या आ जाएगा सुन कन्वर्जेंट आ जाएगा बाय the Dirichlet test. अब हमें यह देखना है कि यार ये हमारे पास Absolutely Convergence है या नहीं है। तो हमारे पास जो इससे पिछले वाले क्वेश्चन में एक तरीका था जिससे हम ट्राई कर सकते हैं, पर सुन यहाँ पे एक समस्या आएगी, वो समस्या क्या आएगी मैं आपको बताता हूं। इस सुन हमने अगर ये लिया sine x upon x d x लिया और अगर मैं इसको ऐसे करूंगा तो सुनिए आएगा zero to infinity one upon x d x आ जाएगा। पर सुनिए यार ये हमारे पास डाइवर्जेंट हो जाता है बाय पी टेस्ट। तो यार अगर बड़ा डाइवर्जेंट है तो छोटे के बारे में हम कुछ कह नहीं सकते, इसलिए हम ये वाला टेस्ट यहाँ पे नहीं लगाएंगे। ऐसा नहीं कि सर प्रीवियस क्वेश्चन में ये लगाया तो इसमें ये लगा। तो हम एब्सोल्यूट Convergence के लिए यहाँ पे एक डिफरेंट मेथड यूज करेंगे, वो क्या है इसमें देखिए zero to infinity sine x dx को हम ऐसा लिख सकते हैं limit n tends to infinity, और यहाँ पे हमने एन पाई रख दिया। अगर हम एन टेंड्स टू इन्फिनिटी रखेंगे तो यार अपर लिमिट हमारे पास क्या आ जाएगी, इन्फिनिटी आ जाएगी, राइट। पर चूंकि हमें तो यहाँ पे इसका मोड की वैल्यू निकालनी, क्योंकि mod sine x upon x की वैल्यू निकाले तो हम क्या करेंगे इसका अब मोड लेंगे, राइट। अब इसका अगर आप मोड लेंगे तो यार भाई साहब इसका मोड लेंगे तो हम इसको यहाँ पे इस तरह से समेशन और इंटीग्रेशन में चेंज कर सकते हैं। इसको हम इस तरह से लिखेंगे r is equal to one to n, and यहाँ पे हमारे पास जो लोअर लिमिट होगी वो जाएगी r minus one pi to r pi. जब आप यहाँ पे इसकी वैल्यू रखोगे तो अल्टीमेटली ये यही चीज है जिसको हम इस तरह से यहाँ पे लिख रहे हैं। अब इसमें यहाँ पे क्या होगा, जो हमारे पास x है इसको आप ये मान लीजिए r minus one pi plus y, अगर हम इसका डिफरेंशिएशन करते हैं तो dx is equal to dy हो जाएगा। अब हमें इस मोड साइन एक्स की वैल्यू निकाल लें तो यार मोड साइन एक्स क्या आएगा बेटा, ये आ जाएगा, और यहाँ पे जो x है इसको हम ये लिख सकते हैं, है ना। अब यहाँ पे इसका फार्मूला खोलते हैं, सुन साइन ए प्लस बी वाला फार्मूला ना, तो sine A cos B cos A sine B आएगा, राइट। तो बेटा ये जो आर माइनस वन पाई है ये तो क्या आ जाएगा, जीरो हो जाएगा, और भैया ये जो होता है ये हमारे पास क्या आता है, minus one power r minus one हो जाएगा, राइट, इसकी वैल्यू।
और कॉस वाई तो हमारे पास यहाँ पे चूंकि जीरो हो गया तो जीरो हो जाएगा। तो भैया यार इसकी वैल्यू ये आ जाएगी, इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, और चूंकि मॉड है तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, साइन वाई आएगा। तो यार इसकी वैल्यू हमारे पास किसके बराबर है, साइन वाई आ रहा है ना। तो सुनिए यहाँ पे क्या लिख देंगे, यहाँ पे इसको तो लिख देंगे साइन वाई और एक्स की जगह हम ये पुट कर देंगे, राइट, हमारे पास ये आएगा। सो सुन हम यहाँ पे क्या करते हैं, माइनस पाई प्लस वाई को हम यहाँ पे हटाते हैं। जैसे इसको हटाएंगे तो सुन यहाँ पे नेगेटिव टर्म को हम हटा रहे हैं तो यार ये जो इंटीग्रेशन होगा इससे क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे one upon r pi zero to pi sine y d y हो जाएगा। एंड हम जानते हैं यहाँ पे कि सुन इसका इंटीग्रेशन करेंगे साइन वाई का तो हमारे पास हो जाएगा माइनस का cos y and limit put करेंगे तो ये हमारे पास इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, टू अपॉन आर पाई आ जाएगा। अब टू अपॉन आर पाई आए, सुन ये हमारे पास इसकी वैल्यू आई, तो यार ये जो इसकी वैल्यू हमारे पास ये आई टू अपॉन आर पाई, ये उठा के हम कहां रख देंगे यार, यहां रख देंगे, राइट। तो टू अपॉन आर पाई रखेंगे और चूंकि ये हमारे पास क्या आ रहा है सुन लेस देन आ रहा, तो यार यहाँ भी हमारे पास क्या आ जाएगा सुन लेस देन आ जाएगा। तो यहाँ पे रख देंगे टू अपॉन आर पाई, तो टू बाई पाई तो बाहर निकल जाएगा और समेशन आर पे डिपेंड कर रहा है तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं। अब हम जानते हैं कि सुन यार ये हमारे पास क्या होता है, डाइवर्जेंट होता है, क्लियर है। और अगर ये डाइवर्जेंट है तो हम जानते हैं कि अगर छोटी वाली हमारे पास टर्म डाइवर्जेंट होती है तो उससे जो बड़ी वाली टर्म होगी वो भी हमारे पास क्या होगी, डाइवर्जेंट होगी। तो अगर ये डाइवर्जेंट है तो यार भैया ये भी हमारे पास क्या जाएगा, डाइवर्जेंट हो जाएगा। और अगर ये डाइवर्जेंट है तो यार ये भी हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा, डाइवर्जेंट हो जाएगा, राइट। मतलब हमारे पास जो वैल्यू आएगी, मतलब हमारे पास जो इसकी जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास क्या आएगी, डाइवर्जेंट आएगी। मतलब ये हमारे पास क्या आ जाएगा, डाइवर्जेंट। इट मींस ये हमारे पास Absolutely Convergence नहीं होगा, क्योंकि जैसे ही मोड की वैल्यू लगा रहे हैं तो ये हमारे पास क्या आ रहा है, डाइवर्जेंट आ रहा है। तो सुनिए थोड़ा सा डिफरेंट मेथड इसको आप समझेंगे तो इजीली आपको समझ में आ जाएगा। सो सुन क्वेश्चन देखिए, show that zero to infinity cos m x upon a square plus x square d x हमारे पास एब्सोल्युटली कन्वर्ज करेगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे सुन, यहाँ पे इसका मोड लेंगे एंड इसकी वैल्यू निकालेंगे। तो सुन यहाँ पे जो कॉस मॉड एक्स इसकी वैल्यू हमारे पास क्या होती है सुन, माइनस वन से वन के बीच में लाई होती है, तो यार इसकी वैल्यू जो होगी इससे क्या होगी, छोटी हो जाएगी। And a square plus x square जो होगा, अगर यहां से मैं ए स्क्वायर हटाता हूं तो ऑब्वियसली ये हमारे पास क्या आ जाएगा, बड़ा हो जाएगा। और हम जानते हैं पी टेस्ट से ये हमारे पास क्या आ जाता है, कन्वर्जेंट हो जाता है। अगर ये कन्वर्जेंट है तो ये भी कन्वर्जेंट होगा और ये भी हमारे पास क्या आ जाएगा, कन्वर्जेंट हो जाएगा। मतलब ये हमारे पास कन्वर्जेंट हो रहा है, मतलब ये हमारे पास क्या आ जाएगा, Absolutely Convergence हो जाएगा। तो यार इस तरह से बहुत इजीली इसको हम यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं। So student thank you so much for watching me. और कैसे लग रहे हैं आपको वीडियोस प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। एंड अगर मेरे आपने Real Analysis के प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप यहां जाके देख सकते हैं। अगर आप CSIR NET, GATE और IIT-JAM exam की तैयारी कर रहे हो और आपको अपनी शॉर्ट ट्रिक बहुत अच्छी करनी तो यार ये पूरी शॉर्ट ट्रिक की प्लेलिस्ट है, यहां जाके आप देख सकते हैं। एंड सुन यहां जाके आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.